हाय फ्रेंड्स, आज हम Numerology के लाइफ पाथ नंबर या ड्राइवर नंबर बोल लीजिए या मूलांक की बात कर लीजिए, तो नंबर थ्री की बात करेंगे और नंबर फोर को भी कवर अप करेंगे। तो सब सबसे पहले नंबर थ्री देख लेते हैं। नंबर थ्री किन लोगों का होता है? जिनका डेट ऑफ बर्थ या तो तीन है, बारह है, इक्कीस है या तीस है। मतलब थ्री, ट्वेल्व, ट्वेंटी वन या थर्टी को जिन जो लोग बॉर्न हुए हैं उनका लाइफ पाथ नंबर आएगा तीन। ओके, और आपका जो एलिमेंट है वो फायर है। ये लोग फायर एलिमेंट के होते हैं, ठीक है। तो फायर को आप ब्लेसिंग की तरह मान सकते हैं। आप कैंडल जब जले, जोत जले घरों में, तो उसमें जो आग लौ होती है उसको देख करके आप अपनी कोई भी विश, कोई भी मनोकामना उसको देख करके आप विजुअलाइज कर सकते हैं। वो आपको हेल्प ही करेगा बिकॉज ये आपके लिए स्ट्रेंथ है, फायर आपकी स्ट्रेंथ है। ओके, तो एक तो सबसे पहले ये हो गया कौन से प्लैनेट्स आपको रूल करते हैं, मतलब आ, कौन से प्लैनेट से आप लोगों को पॉजिटिव वाइब्रेशंस आती हैं वो बता देती हूँ। पॉजिटिव नेगेटिव दोनों होता है, लेकिन कुछ प्लैनेट्स ऐसे हैं जो हमारे लिए ब्लेसिंग की तरह काम करते हैं। और नंबर थ्री वाले लोग एक तरह से मैं बोलूँ बहुत लकी होते हैं, बहुत ब्लेस्ड होते हैं। ओके, वाई? बिकॉज तीन प्लैनेट्स हैं जो आप लोगों को रूल करते हैं। एक है मार्स, दूसरा जुपिटर, तीसरा मर्करी। ओके, सो मंगल मंगल ग्रह है आपके साथ, मंगल की तो पॉजिटिव वाइब्रेशंस आ ही रही हैं, सब मंगल में है लाइफ में। जुपिटर, गुरु, बृहस्पति, अभी ये जिसका स्ट्रांग होता है या जिसके ऊपर जुपिटर की कृपा होती है, जुपिटर जिसका रूलिंग प्लैनेट है, तो वो आ, एक तरह से समझ लीजिए कि वो कोई भी काम स्टार्ट करेगा सब कुछ अच्छा अच्छा होने लगता है। ओके, सो इस तरह का रहेगा आप लोगों का और बहुत अटेंशन मिलेगी आपको हर जगह, ठीक है। तीसरा है मर्करी, सो बुध। सो ऑब्वियसली बुद्धिमान तो आप हैं, बहुत हैं। क्यों? क्योंकि आप लोगों की जो सबसे पहली क्वालिटी है बिल्कुल आउटस्टैंडिंग होते हो, चार्मिंग होते हो। ओके, कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत बहुत इफ़ेक्टिव होती है आपकी। ओके, सो बहुत अट्रैक्टिव भी होते हो आप लोग एंड यस एक्सप्रेसिव होते हो। इसके साथ साथ टॉकेटिव भी होते हो एंड सेंसिटिव भी होते हो। अगर आपकी कमियां कुछ बोलूँ तो इनसिक्योरिटी रहती है थोड़ी सी मन में। ओके, थोड़ा सा ऐसा सेंसिटिविटी की वजह से बोल लीजिए या फिर ईगो का थोड़ा सा इशू रहता है, क्योंकि हम जब बहुत आउटस्पोकन हैं और हम अच्छा बोलते हैं, हम बहुत you know लोगों के बीच में हम बोलने की क्षमता रखते हैं और वहाँ पे अगर कोई हमें हमारा ना सुने, हमारी बात ना सुने, तो हमें वो अच्छा नहीं लगता। तो ये सारी चीज़ें आपके लिए हैं। नाउ 2023 में जो आपको करना है, जो आपके लिए ब्लेस्ड होके रहेगा, क्योंकि जुपिटर आपका प्लैनेट है। नाउ जुपिटर आपको रूल कर रहा है, तो आप अपने लेफ्ट हैंड पे थंब के नीचे इस वाले हिस्से में यहाँ पे ब्लू कलर के पेन से 24 लिखना ना भूलें। ओके, सो 2023 स्टार्ट होते सारे साल अगर आप यहाँ पे 24 लिखते हो, आप इसका मिरेकल अपनी हर तरह से अपने करियर में देख सकते हो, अपने फाइनेंसेस में देख सकते हो, अपनी हेल्थ में देख सकते हो, अपनी लाइफ में देख सकते हो, अपने रिलेशनशिप हर जगह देख सकते हो। आप चाहो तो बल्कि अपनी फोटोग्राफ पे अगर हस्बैंड वाइफ है, रिलेशनशिप का कोई इशू है तो आप क्या कर सकते हो, अपने दोनों के पिक्चर्स ले सकते हो फोटोग्राफ पे और नंबर 24 लिख सकते हो। ये मैंने बहुत सी वीडियोस में बताया हुआ है, ये काफ़ी हेल्पफुल रहता है। और ब्लू कलर के पेन से ही लिखना है, इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। आपके लिए कलर कौन सा अच्छा है नंबर थ्री वालों के लिए? तो रेड कलर। आप रेड कलर के क्लोथ्स ज़्यादा पहनने की कोशिश करिएगा। और अगर हो सके तो लाल रंग की जो मौली होती है, जो हमारे मंदिरों में होती है, वो मौली आप अपने लेफ्ट हैंड के रिस्ट पे ज़रूर टाई कर लीजिएगा, वो भी आपको हेल्प करेगा। ओके, अच्छा, इसके साथ साथ आप सारे साल गणेश जी की पूजा अर्चना ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि बुद्ध देव से आप प्रभावित हैं और बुद्धिमान, बुद्धि होने के लिए हमें ज़्यादा ज़रूरी है कि हम सरस्वती जी का आह्वान करें या फिर गणेश जी की पूजा अर्चना करें। और 2023 में गणेश जी की पूजा अर्चना तो करनी ही करनी है, डेफिनेटली करनी है। बट हाँ, आप लोगों के लिए साल बहुत अच्छा रहने वाला है, आप बहुत एनर्जेटिक रहेंगे, बहुत पीसफुल रहेंगे, काम रहेंगे। ओके, बट हाँ, सेंसिटिविटी का इशू है आप में, तो इट्स बेटर कि मेडिटेशंस अपने जारी रखिए ताकि इमोशनल फ्रंट पे आप स्ट्रांग रहें। अब हम आते हैं नंबर फोर की तरफ, देखते हैं नंबर फोर का क्या है कैरेक्टरिस्टिक्स और कौन से एलिमेंट्स हैं इनके। नाउ नंबर फोर का अर्थ एलिमेंट है पृथ्वी, भूमि, धरती। ओके, और जो प्लैनेट्स आपको रूल कर रहे हैं वो है मर्करी और यूरेनस। नाउ मर्करी क्योंकि बुध से रिलेटेड है, मैंने अभी बताया थोड़ी देर पहले। सबसे पहली बात मैं बता दूं, जो जिन लोगों का जन्म चार तारीख, तेरह तारीख, बाईस तारीख या इकतीस तारीख को हुआ है, वो लोग नंबर फोर वाले हैं, ठीक है। बहुत बड़े प्रॉब्लम सॉल्वर होते हैं ये लोग, बहुत प्रैक्टिकल होते हैं। कोई भी लाइफ में प्रॉब्लम आई तो उसको सॉल्व करने का बहुत आसान तरीका इनको पता होता है और बहुत रेडी रहते हैं सॉल्व करने में, परेशान नहीं होते। परेशान होते भी हैं तो बस छोटा छोटे से टाइम स्पैन के लिए, बहुत लंबे टाइम तक उस चीज़ को नहीं रखते। अच्छा, दूसरी बात, बहुत फैमिली पर्सन होते हैं, लॉयल होते हैं, बहुत प्राउड होते हैं अपने ऊपर, बहुत अच्छा इनको महसूस होता है अपने फैमिली को लेकर के, खुद को लेकर के, या लाइफ में इनके जो लग्जरीज हैं उनको लेकर के, ठीक है। दूसरा, इसके बाद बहुत रिलायबल होते हैं, तो इन पे भरोसा आप आंख बंद करके कर सकते हो, आपके भरोसों भरोसे को कभी तोड़ेंगे नहीं ये लोग। ओके, हार्ड वर्किंग होते हैं, पेशेंट होते हैं, बहुत बहुत पेशेंट होते हैं। ओके, अपना टेम्पर लूज नहीं करते जल्दी से, और ये बहुत बहुत बड़ी बात है, ठीक है। अच्छा, थोड़ा इनका जो नेगेटिव साइड है वो है थोड़े स्टबर्न होते हैं, जेलेसी बहुत फील होती है। ओके, एंड कभी कभी थोड़े से ऐसे मैं बोलूँ थोड़ा ग्लिच क्रिएट करने वाले होते हैं, अननेसेसरी का चिक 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 चिक। ओके, सो इस तरह का कभी कभी नेचर हो जाता है ऐसे लोगों का। नाउ क्योंकि आपका एलिमेंट अर्थ है, आप पृथ्वी से जुड़े हुए हैं, तो आप 2023 में कोशिश कीजिएगा कि आपके घरों घर में जितने भी प्लांट्स हैं उन प्लांट्स में पानी देने का ज़रूर आप एक हैबिट बना लीजिए। ओके, प्लांट्स को आप पानी दीजिए, ये इससे जो पॉजिटिव वाइब्रेशंस आपको मिलेंगी, पॉजिटिविटी मिलेगी, आपको हर लाइफ के हर सेक्टर में आपको हेल्प करेगा। Okay, so this is very important. आपके लिए कलर अगर है तो आप, क्योंकि मर्करी है और तो आप रेड आपका कलर रहेगा, रेड आप पहनिए। ब्लू भी आपके लिए बेस्ट है तो आप ब्लू भी रख सकते हैं। इसके अलावा आप और क्या कर सकते हैं, आप अपने लिए बेस्ट अफर्मेशंस ड्राफ्ट कर सकते हैं और जो आपको चीज़ें चाहिए उससे रिलेटेड आप पॉजिटिव अफर्मेशन सारे दिन दे सकते हैं। ठीक है, मतलब सारे दिन का मतलब हर घंटे का जो एक टेक्निक होता है ना कि हम हर घंटा जैसे ही स्ट्रक हुआ हम वैसे ही उस घंटे में ही हम अपनी अफर्मेशन बोलेंगे, क्योंकि बुध आपका ग्रह है तो आप जितना पॉजिटिव बोलोगे अपने लिए उतना ही पॉजिटिविटी क्रिएट करोगे। सो 2023 आप सबके लिए ब्लेस्ड रहे, पावरफुल रहे, इफेक्टिव रहे। ओके एंड यस, इसके साथ साथ जितने भी लोग हैं नंबर 4 वाले, उनको मैं बता दूं कि आप लोग हमेशा ध्यान रखें कि जब भी, भी आप घर से बाहर निकले या सुबह उठें तो धरती को आप एक बार ज़रूर अपने थर्ड आई पे टच करके, धरती की जो ठंडक है, अभी तो बहुत ठंड है लेकिन स्टिल आप उतरते हैं अपने बेड से, जैसे ही आप उतरते हैं तो आप पृथ्वी को, अर्थ को, धरती को टच करके और प्रणाम जैसे हम करते हैं, मत्था टेकते हैं, वैसे अपने यहाँ पे थर्ड आई पे लगाएं। ये चीज़ आपको काफ़ी हील देगा एंड पावर देगा। धरती की जो शक्ति है, जो स्टेबिलिटी है, जो स्ट्रेंथ है, वो स्ट्रेंथ आप यहाँ पे जब अपने आप को टच करोगे, ये फील करके कि आपने उसको प्रणाम किया है या कुछ भी, और यहाँ पे आपने ये हैबिट रखी, आप जब भी मॉर्निंग की हैबिट तो ज़रूर रखिए आप लोग कि आप जैसे ही स्टेप डाउन करते हैं आपने ये काम कर लिया, बहुत हेल्प मिलेगी आपको। Okay, so that's all guys and yes, new year आप सबके लिए ब्लेस्ड हो। नंबर 3 नंबर 4 कवर किया है, कल हम 5 या 6, मैं कोशिश करूंगी एक वीडियो में 3-4 नंबर्स को एक साथ कवर अप कर दूं, क्योंकि बहुत सारे लोगों की डिमांड है ये नंबर बताइए, वो नंबर बताइए, and people are not waiting, तो मैं कोशिश यही करूँगी। Okay, so that's all, thank you so much and God bless you.